नमस्ते किसान भाइयों, यूट्यूब की नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे कि भारत में सबसे सस्ते इंपोर्टेड बुल, अमेरिका से इंपोर्टेड बुल और बहुत साथ साथ में Genomic बुल भी हैं और उनका प्राइस क्या है और क्या क्या वो फ़ायदे हमारे आने वाली जनरेशन्स को दे सकते हैं, आज उसी के बारे में हम बात करेंगे। देखते हैं इंपोर्टेड बुल में कौन से हैं वो वो है पहला आता है टॉर्नेडो। टॉर्नेडो जो है इसका एमआरपी है कन्वेंशन स्टॉक का फोर्टी सिक्स रुपीज़ और अगर सिक्स सीमेन का हम प्राइस लेते हैं तो बारह सौ पचास रुपये है। तो ये टॉर्नेडो है, इंपोर्टेड बुल है। और उसके बाद दूसरा है everest. everest जो है ये ये भी इंपोर्टेड बुल है और इसका जो प्राइस है एमआरपी है कन्वेंशनल स्टॉक की वो है फोर्टी फोर रुपीज़। मतलब हमें छियालीस और चौतालीस रुपये में हमें इंपोर्टेड बुल मिल रहे हैं। साथ साथ में वो सारे बुल, दोनों bulls जो हैं ये Genomic bulls भी हैं। ये दोनों के दोनों bulls abs के हैं। everest के बुल के बारे में इसके क्या क्या बेनिफिट्स हमें मिलने वाले हैं अगर हम ये यूज़ करते हैं अपनी गायों के ऊपर, तो हम सबसे पहले पीटीए मिल्क देखते हैं। तो इसके पीटीए मिल्क जो है 294 पाउंड्स है, लगभग बारह हज़ार आठ सौ सतासठ के जी पर लैक्टेशन। और हम पर डे की बात करें तो 42.18 केजी की पर डे की लीटर की कैपेसिटी रखता है फर्स्ट लैक्टेशन में और 83% की रिलायबिलिटी इसमें मिलती है। अगर हम समझ सकते हैं हमारे यहाँ 10 लीटर वाली एचएफ है, गाय है, क्रॉस ब्रीड है, तो आप समझ सकते हैं कि 22 से 23 लीटर वो पहले ब्यात पे ही जाने वाली है। दूसरा है सोमैटिक सेल स्कोर की बात करें तो 2.96 है, मतलब ये सोमैटिक, ये मतलब थनैला से से बचाने की शक्ति भी रखता है। तो हम समझ सकते हैं ऐसा बुल यूज़ करते हैं तो हमें थनैला मुक्त भी रहेंगे। उसके बाद पीटीए टाइप 0.69 है, तो काफ़ी अच्छा पीटीए टाइप है। इसका मतलब आने वाली जो नस्लें हैं, जो इसके बच्चे हैं, ये एकदम इसी की तरह दिखने वाले होंगे, पीटीए टाइप इसका मतलब रहता है। उसके बाद udder कंपोजिट की बात करें तो 0.63 है, तो आप समझ सकते हैं कि इसका काफ़ी अच्छा जो udder है, udder score काफ़ी अच्छा है। और इसके साथ साथ इसका फीट एंड लेग स्कोर भी इसका काफ़ी अच्छा है। अगर हमारी गाय में कोई प्रॉब्लम है फीट एंड लेग, अगर हमारी गाय टांगे सीधी नहीं है पीछे वाली, तो उसको भी ये ठीक करेगा। उसके बाद udder क्लेफ्ट जो 0.55 स्ट्रॉन्ग है, मतलब सेंटर वाली जो अगर पीछे से देखते हैं तो सेंटर वाली जो लाइन दिखती है ना एक, जिसकी वजह से थन दोनों ऊपर उठे होते हैं, तो वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो हम समझ सकते हैं कि आने वाली जब ये फर्स्ट से सेकंड या थर्ड लैक्टेशन में भी जाएगी तो इसके चांसेस कम रहेंगे कि ये इसका जो है थन जो है वो नीचे की तरफ लटकेंगे। तो आप समझ सकते हैं कि इतना इतना अच्छा फायदा इसका मिल रहा है। दूसरा है टॉर्नेडो। तो टॉर्नेडो की बात करते हैं तो टॉर्नेडो में जो पीटीए मिल्क मिल रहा है वो 969 है, तो मतलब काफ़ी ज़्यादा है। आ, उससे बात करते हैं everest से, तो आप समझ सकते हैं कि इसका बना है तेरह हज़ार एक सौ चौहत्तर के जी या forty three point one nine K G जो है पर डे के हिसाब से, तो 82% की रिलायबिलिटी है। तो आप समझ सकते हैं कि हमारी जो काफ़ी अच्छा जो दूध ट्रांसफ़र होने वाला है माँ में सीधा सीधा जो इन bulls की वजह से, तो आप समझ सकते हैं अगर हम ऐसा बुल यूज़ करते हैं तो हमें बेनिफिट ही बेनिफिट मिलने वाला है आने वाली हमारी जनरेशन्स में। दूसरा है कि इसका udder कंपोजिट, इसका udder कंपोजिट भी काफ़ी बढ़िया है, 0.51 है। तो मतलब आने वाले बच्चे जो होंगे उसमें udder score, udder score जो अडर थन होगा वो टीट, लेंथ, टीट की बनावट वो सारी की सारी बढ़िया होगी। उसके बाद जो बॉडी वेट कंपोजिट है माइनस वन टू थ्री है, मतलब हमारे अगर हमारे ऑलरेडी जो एच एफ गायें हैं जिनका बॉडी वेट 600 से ऊपर है, छः क्विंटल से जिनका बॉडी वेट ऊपर है, तो अगर उसमें हम ये बुल लगाते हैं तो हमें काफ़ी अच्छा फ़ायदा मिलने वाला है, ताकि आने वाले जो बच्चे होंगे वो लगभग इससे 50 के जी के लगभग वो कमाते रहेंगे। तो उसमें फीड सेवड की बात करें तो आप समझ सकते हैं कि अगर ये बुल हम लगाते हैं तो अगर इसकी बच्ची लैक्टेशन पे आती है तो 419 पाउंड्स मतलब 190 केजी का जो कॉन्सेंट्रेट राशन एक लैक्टेशन में ये कम खाएगा इसके आने वाली बच्चे, और उस उतना ही ज़्यादा दूध देगी। तो आप समझ सकते हैं कि इतना हमें लगभग 200 केजी 2 क्विंटल का हमारा फीड सेव्ड हो गया अगर हम ये वाला बुल अपनी फील्ड में लगाते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि यही बेनिफिट्स मिलते हैं जब भी हम Genomic bull लगाते हैं तो उसमें हर एक का, हर एक एक एस्पेक्ट का हमें डाटा मिलना स्टार्ट हो जाता है। धन्यवाद किसान भाइयों। अगर इसके सिवा कोई भी आप नई जानकारी आपको चाहिए हो जीनोमिक के बारे में तो आप मुझे कमेंट्स में बताएं, मैं आपको वो प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। धन्यवाद।